दोस्तों नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आज की बड़ी और ताजा खबरों में। आपको बता दें कि Kishan andolan का आज होगा अंतिम दिन। केंद्र की ओर से दोबारा भेजे गए ड्राफ्ट पर बनी सहमति। वहीं किसानों का आंदोलन स्थगित करने का हुआ ऐलान। संयुक्त किसान मोर्चा ने प्रदर्शन खत्म करने के लिए सरकार के सामने रखी शर्त। वहीं मोदी सरकार के प्रस्ताव पर किसान नेता गुरनाम सिंह चढ़ूनी का बड़ा ऐलान, बोले जब तक केस वापस नहीं होंगे तब तक आंदोलन नहीं होगा खत्म। वहीं तुरंत वापस लिए जाएंगे सारे मामले, दिया जाएगा मुआवजा। केंद्र सरकार ने किसानों को भेजा प्रस्ताव। वहीं प्रियंका गांधी वाड्रा ने किए चुनावी वादे, कहा चालीस फीसदी सरकारी नौकरी, मुफ्त में बस यात्रा और तीन मिलेंगे फ्री सिलेंडर। वहीं सीडीएस बिपिन रावत की मौत से सदमे में देश, pm Modi, अमित शाह और Rahul Gandhi समेत कई बड़े नेताओं ने जताया दुख। वहीं Congress के स्टार प्रचारकों की लिस्ट से नवजोत सिंह सिद्धू गायब, चन्नी और कन्हैया कुमार को मिली जगह है। वहीं गोवा, त्रिपुरा के बाद अब पंजाब में Congress पर चोट करेंगी Mamta banarji, इस दल के साथ सभी सीटों पर लड़ेंगी चुनाव। वहीं डॉक्टरों की हड़ताल जारी, कहीं ओपीडी ठप तो कहीं इमरजेंसी में भी इलाज नहीं। और भी बड़ी खबरों को जानने के लिए वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी बटन जरूर दबा दें। वहीं पहली बड़ी खबर, Kishan andolan का आज होगा अंतिम दिन, केंद्र की ओर से दोबारा भेजे गए ड्राफ्ट पर बनी सहमति। ये आपको बता दें कि Krashi kanun के बाद अब न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी के लिए कानून बनाने की मांग पर अड़े किसानों का आंदोलन आज खत्म हो जाएगा। आपको बता दें कि केंद्र सरकार की ओर से भेजे गए रिवाइज ड्राफ्ट पर किसानों की सहमति बन गई है। संयुक्त किसान मोर्चा के नेता गुरनाम सिंह चढ़ूनी का कहना है कि आज सरकार की तरफ से जो ड्राफ्ट आया है उस पर हमारी सहमति बनी है। सरकार की ओर से फॉर्मल लेटर भी जल्द से जल्द आने की संभावना है। गुरनाम सिंह चढ़ूनी ने कहा कि सरकार की ओर से भेजे गए रिवाइज्ड ड्राफ्ट पर सहमति बनी है। सरकार की ओर से इस संबंध में फॉर्मल लेटर मिलने के बाद आज किसान नेताओं की बैठक होगी, जिसमें आंदोलन को स्थगित करने को लेकर कोई निर्णय लिया जाएगा। बता दें कि तीन कृषि कानूनों को रद्द करने और एमएसपी पर कानून बनाने सहित दूसरे मुद्दों पर समिति गठित करने की घोषणा के बाद केंद्र ने पहली बार मंगलवार को संयुक्त किसान मोर्चा के पास लिखित में प्रस्ताव भेजा था। इसमें किसानों की सभी मांगों को मानने का जिक्र है, लेकिन मोर्चा के नेताओं ने उस प्रस्ताव का स्वागत करते हुए तीन प्रमुख आपत्तियों के साथ सरकार को वापस भेज दिया था। किसानों की तरफ से उम्मीद जताई गई है कि सरकार उनकी चिंताओं पर विचार कर अपनी प्रतिक्रिया देगी, जिसके बाद अब सरकार की ओर से रिवाइज्ड ड्राफ्ट किसानों के पास भेज दिया गया है। रिवाइज्ड ड्राफ्ट पर किसानों की सहमति बन गई है। इसके बाद अब सरकार की ओर से फॉर्मल लेटर मिलेगा, यानी कि Kishan andolan आज पूरे तरीके से खत्म हो जाएगा। यदि आप भी चाहते हैं कि किसान सकुशल अपने घर वापस लौटें तो इस वीडियो को लाइक कर अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें। और बड़ी खबर, किसानों का आंदोलन स्थगित करने का हुआ ऐलान। संयुक्त किसान मोर्चा ने प्रदर्शन खत्म करने के लिए सरकार के सामने रखी है शर्त। ये आपको बता दें कि नए कृषि कानूनों के खिलाफ चल रहे किसानों के प्रदर्शन को संयुक्त किसान मोर्चा ने स्थगित करने का ऐलान किया है, लेकिन इसके साथ ही कहा है कि आंदोलन स्थगित किया गया है, खत्म नहीं किया गया है। संयुक्त किसान मोर्चा के नेता गुरनाम सिंह चढ़ूनी ने आंदोलन को स्थगित करने की घोषणा की और इसके साथ ही सरकार के सामने अपनी मांगे भी रखी हैं। बता दें कि केंद्र सरकार चाहती है कि किसान धरना छोड़कर वापस अपने घर चले जाएं। हालांकि किसान सभी मांगे पूरी होने तक आंदोलन जारी रखना चाहते हैं। संयुक्त किसान मोर्चा के नेता गुरनाम सिंह चढ़ूनी ने कहा कि हम आंदोलन को स्थगित कर रहे हैं, खत्म नहीं कर रहे। जब सरकार सारी बातें मानेगी तभी धरना खत्म करेंगे। इसके साथ ही चढ़ूनी ने सरकार से सभी आंदोलनकारी किसानों के खिलाफ केस वापस लेने की भी मांग की है। आपको बता दें कि ऐसा लगता है कि आज किसान आंदोलन का आखिरी दिन होगा। अगली बड़ी खबर, मोदी सरकार ने किसानों को भेजा एक और प्रस्ताव, तुरंत वापस लिए जाएंगे सारे मामले और दिया जाएगा मुआवजा। ये आपको बता दें कि केंद्र सरकार द्वारा पिछले मानसून सत्र में पास किए गए तीन कृषि कानूनों को संसद के मौजूदा शीतकालीन सत्र में रद्द किए जाने के बाद किसानों के अवरोध कम करने की कोशिश जारी है। इसी क्रम में केंद्र सरकार ने किसानों से कहा कि आंदोलन के दौरान दर्ज किए गए सभी मामले वापस लिए जाएंगे। किसान यूनियन के सूत्रों के मुताबिक मोदी सरकार ने किसानों को एक और प्रस्ताव भेजा है जिसमें सभी मामले वापस लिए जाने का जिक्र है। इसके साथ ही सरकार मुआवजे पर भी तैयार हो गई है। संयुक्त किसान मोर्चा के सूत्रों के मुताबिक मुआवजा पंजाब सरकार की तर्ज पर दिया जाएगा। हरियाणा और यूपी सरकार इसके लिए तैयार हो गए हैं। गौरतलब है कि पंजाब सरकार आंदोलन में मारे गए किसानों के परिजनों को पांच पांच लाख रुपए का मुआवजा दे रही है। आपको बता दें कि फिलहाल मोदी सरकार ने किसानों को एक और प्रस्ताव भेजा है जिसमें किसानों पर दर्ज सभी मामले तुरंत वापस लिए जाएंगे और मुआवजा भी दिया जाएगा। और बड़ी खबर, सीडीएस जनरल बिपिन रावत की मौत से सदमे में देश, pm Modi, अमित शाह और Rahul Gandhi समेत कई बड़े नेताओं ने जताया दुख। जी आपको बता दें कि देश के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी सीडीएस जनरल बिपिन रावत का बुधवार को तमिलनाडु के कुन्नूर में एक हेलीकॉप्टर हादसे में निधन हो गया। इस दुर्घटना में जनरल बिपिन रावत की पत्नी मधुलिका रावत ने भी अपनी जान गंवा दी। हादसे में हेलीकॉप्टर में सवार कुल चौदह में से तेरह लोगों की मौत की पुष्टि हो गई है, जबकि दुर्घटना में घायल ग्रुप कैप्टन वरुण सिंह का इलाज किया जा रहा है। आपको बता दें कि जनरल रावत के निधन से देश दुखी है। प्रधानमंत्री nerendra modi, गृह मंत्री अमित शाह और Congress नेता Rahul Gandhi समेत तमाम बड़े नेताओं ने दुख व्यक्त किया है। अगली बड़ी खबर, प्रियंका गांधी वाड्रा ने किए चुनावी वादे, कहा चालीस फीसदी सरकारी नौकरी, मुफ्त बस यात्रा और देंगे तीन फ्री सिलेंडर। ये आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए Congress ने कमर कस ली है और इसके लिए पार्टी महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने मोर्चा अपने हाथों में ले लिया है। यूपी चुनाव में महिलाओं को चालीस फीसदी टिकट देने का ऐलान कर चुकी प्रियंका गांधी ने एक और बड़ा दाव चला है और महिलाओं के लिए अलग से घोषणा पत्र जारी कर दिया है। प्रियंका गांधी ने महिलाओं के लिए कई बड़ी घोषणाएं की हैं। Congress महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने कहा कि पिछले कई महीनों में उत्तर प्रदेश Congress ने प्रदेश भर की महिलाओं से सलाह मशविरा किया और उनके लिए एक नई राह बनाने का खाका तैयार किया। शक्ति विधान गृहिणियों, कॉलेजों की लड़कियों, आशा और आंगनवाड़ी बहनों, स्वयं सहायता समूह की बहनों, शिक्षिकाओं और प्रोफेशनल महिलाओं की आवाज का प्रतिबिंब है। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि महिलाएं अब अन्याय सहने को तैयार नहीं है, इसलिए हमने महिला घोषणा पत्र तैयार किया है। प्रियंका गांधी वाड्रा ने कहा कि उत्तर प्रदेश की मेरी प्रिय बहनों, आपका हर दिन संघर्षों से भरा है। Congress पार्टी ने उसको समझते हुए आपके लिए अलग से एक महिला घोषणा पत्र तैयार किया है। Congress पार्टी की सरकार बनने पर साल भर में भरे हुए तीन सिलेंडर मुफ्त दिए जाएंगे। प्रदेश की सरकारी बसों में महिलाओं के लिए यात्रा बिल्कुल फ्री होगी। उन्होंने आगे कहा कि ग्रेजुएशन में पढ़ने वाली लड़कियों को स्कूटी फ्री मिलेगी। परिवार में पैदा होने वाली प्रत्येक बालिका के लिए एक एफडी बनवाई जाएगी। हमने पुलिस बल में 25 फीसदी महिलाओं को नौकरी देने की घोषणा की है। अगली बड़ी खबर, Congress के स्टार प्रचारकों की लिस्ट से नवजोत सिंह सिद्धू का नाम गायब, चरणजीत सिंह चन्नी और कन्हैया कुमार को किया गया शामिल। ये आपको बता दें कि चंडीगढ़ नगर निगम चुनाव सभी राजनीतिक पार्टियों के लिए प्रतिष्ठा का सवाल बन गया है। आपको बता दें कि पंजाब विधानसभा चुनाव से पहले होने जा रहे इस चुनाव में जीतने के लिए हर पार्टी जोर आजमाइश में लगी है। इसी बीच Congress की ओर से स्टार प्रचारकों की लिस्ट भी जारी कर दी गई है। हैरान करने वाली बात यह है कि स्टार प्रचारकों की लिस्ट में पंजाब Congress के अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू का नाम गायब है। वहीं दो महीने पहले Congress में आए कन्हैया कुमार का नाम इस लिस्ट में है। Congress की स्टार प्रचारकों की लिस्ट में कन्हैया कुमार के अलावा पंजाब के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी और हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भूपिंदर सिंह हुड्डा का भी नाम शामिल है। Congress के अलावा bjp भी इस चुनाव में जीत के लिए पार्टी के अध्यक्ष जेपी नड्डा, गृह मंत्री अमित शाह और यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के अलावा कई राज्यों के मुख्यमंत्रियों और केंद्रीय मंत्रियों को भी प्रचार में उतारने जा रही है। तो वहीं इस बार चुनाव में Aam aadmi party भी अपना जोर लगा रही है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के अलावा पार्टी के कई नेता इस चुनाव में प्रचार करेंगे। अगली बड़ी खबर, गोवा त्रिपुरा के बाद अब पंजाब में Congress पर चोट करेंगी Mamta banarji, इस दल के साथ सभी सीटों पर लड़ेंगी चुनाव। ये आपको बता दें कि गोवा और त्रिपुरा में Congress के लिए मुश्किल खड़ी करने के बाद अब तृणमूल Congress ने पंजाब में भी Congress की परेशानी बढ़ा दी है। दरअसल तृणमूल Congress ने पंजाब में चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। पंजाब के चुनावी मैदान में तृणमूल Congress के आने के बाद सियासत और ज्यादा गर्मा गई है। अभी तक चुनावी अखाड़े में Congress, Aam aadmi party और भाजपा ही सक्रिय नजर आ रही थी, लेकिन अब तृणमूल Congress ने औपचारिक रूप से जय जवान जय किसान के साथ गठबंधन कर लिया है। आपको बता दें कि टीएमसी की ओर से जानकारी दी गई है कि तृणमूल Congress पंजाब की सभी 117 सीटों पर चुनाव लड़ेगी। गठबंधन की घोषणा करते हुए जय जवान जय किसान पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर बलजीत सिंह औलख ने टीएमसी के प्रदेश अध्यक्ष मंजीत सिंह की मौजूदगी में कहा कि पंजाब में जय जवान जय किसान सतासी सीटों पर चुनाव लड़ेगी, वहीं टीएमसी 30 सीटों पर चुनाव लड़ेगी। आपको बता दें कि मंजीत सिंह ने कहा कि पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री Mamta banarji खुद पंजाब चुनाव के लिए राज्य में प्रचार करेंगी। अगली बड़ी खबर, डॉक्टरों की हड़ताल जारी, कहीं ओपीडी ठप तो कहीं इमरजेंसी में भी इलाज नहीं, मरीजों की बड़ी परेशानी। ये आपको बता दें कि देश भर में कई अस्पतालों में हड़ताल रही। दिल्ली के प्रमुख अस्पतालों में भी हड़ताल का असर नजर आया। गुजरात और राजस्थान में भी कई रेजिडेंट डॉक्टर हड़ताल पर रहे। दरअसल डॉक्टरों ने ये हड़ताल federation of resident doctors association के आह्वान पर की है। आपको बता दें कि फोर्डा ने सोमवार को हड़ताल के लिए आह्वान किया था। इसकी वजह यह रही थी कि नीट पीजी 2021 काउंसलिंग में देरी होना है। आपको बता दें कि फिलहाल देश भर के डॉक्टर्स हड़ताल पर हैं, जिसकी वजह से कहीं ओपीडी ठप है तो कहीं इमरजेंसी सेवाओं का इलाज नहीं मिल पा रहा। और बड़ी खबर, किसान नेता राकेश टिकैत का बड़ा ऐलान, बोले संघर्ष से समाधान की ओर जा रहा आंदोलन। ये आपको बता दें कि कृषि कानूनों की वापसी और अपनी फसलों की एमएसपी की गारंटी सहित विभिन्न मांगों को लेकर पिछले एक साल से चल रहा किसान आंदोलन अब खत्म होने की ओर बढ़ गया है। भारतीय किसान यूनियन के नेता और इस आंदोलन का एक अहम चेहरा रहे किसान नेता राकेश टिकैत के एक बयान से इन अटकलों को और ज्यादा बल मिल गया है। राकेश टिकैत ने मीडिया से बातचीत में कहा कि आंदोलन अब संघर्ष से समाधान की ओर जा रहा है। दरअसल सूत्रों के मुताबिक सरकार ने किसानों पर दर्ज मुकदमों की वापसी और इस आंदोलन के दौरान मौत का शिकार हुए किसानों के परिजनों को मुआवजे जैसी मांगों पर नरम रुख दिखा दिया है। राकेश टिकैत ने इसे अच्छा कदम करार देते हुए कहा कि इस पर हम भी सकारात्मक रुख अपनाएंगे। किसान नेता राकेश टिकैत ने कहा कि अब जल्द ही आंदोलन खत्म हो जाएगा। और बड़ी खबर, अखिलेश यादव ने bjp पर बोला जोरदार हमला, कहा bjp के नेताओं के मन में घर कर गया है लाल टोपी का डर। ये आपको बता दें कि समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने दावा किया है कि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के मन में समाजवादी पार्टी की लाल टोपी का डर घर कर गया है। उन्होंने कहा कि bjp अपनी लाल बत्ती गुल होने की सच्चाई से अब वाकिफ हो चुकी है, इसलिए समाजवादी पार्टी के खिलाफ अनर्गल आरोप लगा रही है। अखिलेश यादव ने एक बयान में कहा कि bjp नेताओं के मन में समाजवादी पार्टी की लाल टोपी का डर अब घर कर गया है, उन्हें अब अपने राजनीतिक अस्तित्व पर खतरा महसूस होने लगा है। अखिलेश यादव ने कहा कि bjp की लाल बत्ती गुल होने वाली है, इस सच्चाई से वो अच्छे तरीके से परिचित हो गई है, तभी वो समाजवादी पार्टी पर अनर्गल आरोप लगाने लगी है। भारतीय संस्कृति का दम्भ भरने वाली bjp के नेताओं को पता नहीं, ये जानकारी है कि नहीं कि हनुमान जी का भी रंग लाल है, सूरज का रंग लाल है, हर एक के जीवन में लाल रंग है, लाल रंग बदलाव का भी है, खून का भी रंग लाल है। इस सब की bjp को समझ नहीं है क्योंकि उसकी नीतियां तो नफरत फैलाने वाली हैं। काली टोपी वाले ये नहीं समझ पाएंगे क्योंकि उनकी सोच संकीर्ण है। और बड़ी खबर, Congress का बड़ा ऐलान, कहा 12 सांसदों का निलंबन संविधान के खिलाफ, इसे वापस ले सरकार। ये आपको बता दें कि राज्यसभा में नेता प्रतिपक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने सदन से निलंबित किए गए सभी 12 सांसदों का निलंबन वापस लेने की मांग की है। आपको बता दें कि Congress नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि वे राज्यसभा की कार्यवाही सुचारू रूप से जारी रखने के लिए तैयार हैं, लेकिन इसके लिए सभी निलंबित 12 सांसदों का निलंबन वापस लिया जाए। मल्लिकार्जुन खड़गे ने न्यूज एजेंसी एएनआई से कहा कि सांसदों के निलंबन का फैसला संविधान के खिलाफ है। विपक्ष को मजबूर किया जा रहा है कि राज्यसभा की कार्यवाही प्रभावित हो ताकि मुद्दों पर चर्चा न हो सके।
आज हम फिर से कहते हैं कि ये फैसला सही नहीं है और निलंबन के इस निर्णय को वापस लिया जाना चाहिए। समूचे विपक्ष ने सदन का बहिष्कार कर दिया, लेकिन हम निलंबित सांसदों के लिए पूरे दिन बैठे रहेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि विपक्ष गुरुवार को सदन की कार्यवाही के बारे में आगे की रणनीति तय करेगा। और बड़ी खबर, टीएमसी ने Congress पर बोला जोरदार हमला, कहा Congress लड़ाई में थक चुकी है, अंतर कलह ने उसे तहस नहस कर दिया है। ये आपको बता दें कि तृणमूल Congress ने खुद को वास्तविक Congress बताते हुए कहा कि लड़ाई में थक चुकी सबसे पुरानी पार्टी Congress मुख्य विपक्षी होने की अपनी भूमिका निभाने में नाकाम रही। विपक्षी मोर्चे के नेतृत्व के मुद्दे पर Congress और Mamta banarji के नेतृत्व वाली टीएमसी के बीच में अब वाकयुद्ध चल रहा है। टीएमसी ने अपने मुखपत्र जागो बांग्ला में दोहराया है कि वो भाजपा का मुकाबला करने के लिए प्रतिबद्ध है। मुखपत्र के एक लेख में कहा गया है कि Congress मुख्य विपक्षी दल का झंडा आगे ले जाने में नाकाम रही। लेख में कहा गया है कि Congress से भाजपा के विजय रथ को रोकने की उम्मीद थी। केंद्र में ये प्रमुख विपक्षी दल है। हालांकि ये उदासीन रवैये, लड़ाई में थक जाने, बोझ ढोने, अंतरकलह और गुटबाजी के कारण तहस नहस हो चुकी है, लेकिन समय किसी का इंतजार नहीं करता, किसी को आगे आना होगा। टीएमसी उस जिम्मेदारी को निभाएगी, यही असली Congress है। ये थी अब तक की बेहद बड़ी खबरें। यदि आप भी चाहते हैं कि भारत जल्द से जल्द कोविड मुक्त हो जाए और किसानों को एमएसपी की गारंटी मिले और किसानों की सभी मांगों को माना जाए, तो इस वीडियो को लाइक कर अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी बटन जरूर दबा दें। जल्दी मिलते हैं बड़ी अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।